Hi guys, happy Holi. जब भी मैं कहीं आसपास होती हूँ तो देखती हूँ लोग कहते हैं कि हाय डॉग को छू दिया, डॉग को पास रख रहे बीमारी आ जाएगी, छूने से ही जैसे बीमार हो जाएँगे। पर ऐसा कुछ भी नहीं होता है। मैं दस पंद्रह साल से डॉग के साथ रही हूँ और बीस बीस डॉग, पंद्रह पंद्रह डॉग के साथ, और उनकी बीमारियाँ तक मैंने ठीक करी हैं, अपने घर रखा है। मतलब <laughs> मैं तो सिटी में रहती हूँ, वहाँ रखा है, गाँव में भी नहीं। और बिल्कुल अपने घर में सारे बच्चों के साथ और जानवरों के साथ, मेरे जो पर्सनल जानवर हैं उनके साथ रखा है। और सच बताऊँ ना, मुझे बीमारी होने की बात बहुत दूर की है, मुझे तो आज तक बुखार भी नहीं हुआ है। और मैं इतनी स्वस्थ हूँ सच में, शायद ही आज का कोई इंसान स्वस्थ होगा। तो ये जो भावना है कि स्मेल आती है, बीमारियाँ लग जाएँगी डॉग से, ये और ये बहुत ही गलत है। बस आप इनके दर्द तकलीफ को थोड़ा समझ नहीं पाते हैं, बस ये ये फ़र्क है और कुछ भी फ़र्क नहीं है। बीमारियाँ में बीमारियाँ, जिसको बीमारी होती है ना, उनको बिना डॉग के छूने से भी छत्तीस बीमारियाँ होती हैं। तो डॉग के छूने या डॉग के पास आने या डॉग को घर में रखने से ना कोई बीमारियाँ नहीं होती हैं। और ये प्रूफ है, सारे अड़ोस पड़ोस सभी को पता है कि मेरे घर के अंदर स्ट्रीट डॉग रहते हैं और मैंने कितने सालों से रखे हुए हैं। और मुझे तो आज तक छोटी सी बीमारी नहीं हुई, पंद्रह साल तक नहीं हुई तो आगे भी नहीं होनी। और मैं तो कति ठोक के कह सकती हूँ कि मैं बिल्कुल हेल्दी इंसान हूँ और मैं आगे भी बहुत हेल्दी रहूँगी। वो हम अगर अपने खाने पीने पे ध्यान देंगे ना ज़्यादा, जैसे आजकल का खाना पीना ये सब ऐसी चीज़ें हैं, आप अच्छा खाना खाएँगे, अच्छी योगा एक्सरसाइज करेंगे तो वैसे ही कोई बीमारियाँ नहीं लगेंगी। ना कि <laughs> ये बेचारे डॉग के ऊपर जो थोप देते हैं कि डॉग पास आ जाएगा, डॉग के छूने से काटने से ये बीमारी आ जाएँगी, ये सब ना मतलब एक बेतुकी बातें हैं जो इंसानों ने वैसे बना रखी हैं। हाय डॉग के मतलब एक बच्चा छू देता है तो उसकी माँ कहती है हाय बेटा हाथ धो क्या डॉग ने छू दिया। अरे डॉग ने छू दिया तो क्या भाई वो बीमारी का घर है? डॉग ऐसा कोई बीमारी का घर नहीं है। और अगर बीमारी लगनी होती है ना डॉग से तो पंद्रह साल से मैं साथ रह रही हूँ, मुझे तो कुछ भी मतलब मुझे तो सिर में दर्द भी नहीं होता, बीमार होने की बात बहुत दूर की है। तो गाइज इन बेचारे जानवरों पे इतना अत्याचार जो हो रहा है, आप सभी आवाज़ उठाएँ मेरी तरह थोड़ी सी। अगर हम थोड़ी थोड़ी आवाज़, वैसे तो आज इंसानों की भी कोई वैल्यू नहीं है, पर आप भी मेरी तरह थोड़ी थोड़ी आवाज़ उठाएँगे मिलकर सब, तो थोड़ा इन बेचारे इंसानों का भी कुछ भला हो जाएगा। बस गाइज, थैंक यू.